शाहरुख खान की इनकार के बाद उनकी don 3 में रणवीर सिंह को कास्ट किया गया था। मूवी का अनाउंसमेंट टीजर भी आ चुका है। काफ़ी ट्रोलिंग हुई, लोगों ने कहा कि रणवीर शाहरुख के जूते में काफ़ी फिट नहीं हो पाएंगे। इस पर रणवीर ने कहा था कि और ऑडियंस को उन्हें एक मौका देना चाहिए। खैर, ये सब बीती बातें हो गई। अब don 3 को लेकर एक नई अपडेट आई है। बताया जा रहा है इस मूवी में इमरान हाशमी रणवीर सिंह के साथ स्वैग दिखाते नजर आएंगे, यानी वो don 3 में विलेन के रोल में दिख सकते हैं। हाल ही में इमरान हाशमी फरहान अख्तर के ऑफिस के बाहर दिखाई दिए थे, जिसके बाद खबरों का बाजार गर्म हो गया कि अब don 3 रणवीर सिंह के सामने इमरान हाशमी मैदान में उतरेंगे। वैसे तो अभी ऑफिशियली इस बारे में कोई ऐलान नहीं हुआ है। इमरान इससे पहले टाइगर 3 में सलमान खान के सामने नेगेटिव किरदार में नजर आए थे। वाईआरएफ स्पाई यूनिवर्स की इस मूवी में उन्होंने आतिश रहमान नाम के आईएसआई ऑफिसर का रोल किया था, जिसने जोया को ट्रेनिंग दी थी। हालांकि टाइगर 3 में ही उनका काम कुछ खास पसंद नहीं किया गया, क्योंकि उनके किरदार की तुलना बार-बार पठान में जॉन अब्राहम के कैरेक्टर से यानी जिम से हो रही थी। अब बात don 3 की। फरहान अख्तर इस फ्रेंचाइज को शाहरुख खान के साथ ही आगे बढ़ाना चाहते थे, मगर अलग तरीके से। वो अमिताभ, शाहरुख और एक नए एक्टर को इस मूवी में कास्ट करना चाहते थे, मगर शाहरुख को ये आइडिया जमा नहीं। उन्हें ऐसा लगा कि don 3 उस लेवल action movie नहीं है जैसी फिल्में वो अपने करियर में आगे करना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने फरहान का ऑफर ठुकरा दिया। इसके बाद रणवीर सिंह को don 3 में कास्ट किया गया। रणवीर सिंह इसी साल don 3 की शूटिंग स्टार्ट करेंगे। वैसे आप इस फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और भी ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।